नमस्कार दोस्तों, आगे हम एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में आज हम बात करेंगे दो ऐसे टॉप स्टॉक के बारे में जिस पर अडानी जी अपनी निगाह बनाए हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, अडानी जी खुद इन स्टॉक को खरीदने के लिए सोच रहे हैं और दोस्तों ये दोनों स्टॉक ऐसे हैं जो कि ग्रोइंग सेक्टर में काम करते हैं और आपको फ्यूचर में अच्छे रिटर्न बना के दे सकते हैं। क्योंकि दोस्तों अडानी जी जो है अपने आप को सीमेंट के सेक्टर में नंबर वन पोजीशन पर देखना चाहते हैं, जहां पर अल्ट्राटेक पहले से ही अपनी पोजीशन को बनाए हुए है। तो दोस्तों अडानी जी अपनी इस पोजीशन को और भी ग्रो करना चाहते हैं और अल्ट्राटेक से ऊपर आने चाहते हैं, तो इसलिए इन स्टॉक्स को ये परचेस करना चाहते हैं क्योंकि दोनों स्टॉक्स के फंडामेंटल काफी अच्छे हैं। तो दोस्तों वन बाय वन हम दोनों स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले अपने सेकंड नंबर के स्टॉक से। दोस्तों जो हमारा सेकंड नंबर का स्टॉक है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 5017 करोड़ की, ये एक स्मॉल कैप पैनी कंपनी है। और दोस्तों करंट प्राइस जो है इसका सिर्फ सात रुपये पैंतीस पैसे पे ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों इसका हाई प्राइस और लो प्राइस जो 52 वीक्स का गया था वो ग्यारह रुपये हाई प्राइस और लो प्राइस फाइव रुपीज गया था। स्टॉक भी इसका 11.9 है, बुक वैल्यू इसकी 15.6 रुपीज है। डिविडेंड अभी इन्होंने नहीं प्रोवाइड करा। और दोस्तों आरओसी इसमें 7.41 परसेंटेज की है, आरओ इसमें 1.64 परसेंटेज की देखने की मिल जाएगी और फेस वैल्यू इसकी टेन रुपीज की थी। दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग 24% है, बट इसके ओवरऑल फंडामेंटल अच्छे हैं। पूरा वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको सब समझ में आ जाएगा। दोस्तों अगर इसके प्रोज के बारे में बात करें तो कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है वो ट्रेड कर रहा है पॉइंट फोर सेवन टाइम से, और दोस्तों कंपनी ने जो है अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। और दोस्तों कॉन्स के बारे में अगर डिस्कस करें तो कंपनी ने जो रिपीटेड प्रॉफिट डिफाइन किया है, बट इन्होंने डिविडेंड नहीं दिया है। और दोस्तों कंपनी ने जो है डिलीवर्ड जो पुअर सेल्स करी है अभी फिलहाल, क्योंकि जैसे कि आपको पता ही है कि सारे सेगमेंट ही डाउन चल रहे हैं, तो इसलिए ओवरऑल सभी सेक्टर पर इफेक्ट पड़ेगा। स्टॉक का बिजनेस है वो एक ग्रोइंग सेक्टर में है। और दोस्तों प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी कम हुई है जैसे कि मैंने आपको बताया, और कंपनी ने जो low return on equity provide करी है। तो चलिए बात करते हैं कंपनी के कुछ और फंडामेंटल्स के बारे में। कंपनी की प्रॉफिट सेल्स की बात करें तो दोस्तों 2017 में कंपनी ने चार करोड़ की सेल जनरेट करी है। मार्च 2018 में चार करोड़ की सेल जनरेट करी है और at the time of Covid भी इन्होंने तीन करोड़ की सेल जनरेट करी है और 2021 में 3,302 करोड़ की सेल जनरेट करी है और मार्च 2022 में 4,625 करोड़ की सेल जनरेट करी है और मार्च 2022 में लास्ट क्वार्टरली इन्होंने 6,013 करोड़ की सेल जनरेट करी है। दोस्तों अगर इसके प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं प्रमोटर की जो होल्डिंग है वो ओवरऑल 24% की है, थोड़ी डिक्रीज हुई है 29 से। और दोस्तों इसमें एफआईएस की होल्डिंग इंक्रीज हुई है 3.38 की और डीआईएस की होल्डिंग आप देख सकते हैं 22% की और दोस्तों पब्लिक की होल्डिंग इसमें 50% की है। इस स्टॉक्स का नाम है जयप्रकाश पावर वेंचुरीज लिमिटेड। दोस्तों आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो और ये स्टॉक्स जो है ग्रोइंग सेक्टर में काम कर रहा है और आपको अच्छे रिटर्न बना के दे सकता है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर वन स्टॉक्स के बारे में। दोस्तों जो हमारा नंबर वन स्टॉक है उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन भी दो करोड़ का है। ये भी एक स्मॉल कैप पैनी कंपनी है। करंट प्राइस इसका नाइन रुपीज नाइनटी पैसा का है। हाई प्राइस इसका 52 वीक्स का थर्टीन रुपीज गया था और लो प्राइस इसका सेवन रुपीज गया था। इसमें प्रमोटर की होल्डिंग आपको 38.2% की देखने को मिलती है। दोस्तों इसके ओवरऑल फंडामेंटल्स के बारे में हम डिस्कस करते हैं। ओवरऑल प्रॉफिट लॉस की बात करें तो आप देख सकते हो मार्च 2019 में इन्होंने 9,210 करोड़ की टोटल सेल जनरेट करी है और मार्च 2020 में 7,035 करोड़ की सेल जनरेट करी है, पर इनके एक्सपेंसेस भी हुए आठ करोड़ के, क्योंकि at the time of Covid थोड़ा रिसेशन आया था, प्रॉब्लम आई थी। और यहाँ देखोगे 2021 में कंपनी ने फिर से ग्रो किया, छह हज़ार चार सौ छह करोड़ की सेल जनरेट करी है, पाँच हज़ार सात सौ तीन का इनका एक्सपेंसिव आया है। और दोस्तों लास्ट आप देखोगे तो इन्होंने सात हज़ार छह सौ चौवन करोड़ की सेल जनरेट करी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो आप देख सकते हो इसकी प्रमोटर की होल्डिंग मेंटेन रही है 38% की। अगर ये 45% तक होती तो दोस्तों और भी अच्छा रहता। और दोस्तों इसमें एफआईएस की होल्डिंग 1.20 परसेंटेज की है, डीआईएस की होल्डिंग इसमें 1.70 परसेंटेज की है। और दोस्तों पब्लिक की होल्डिंग इसमें आपको 58.94 परसेंटेज की देखने को मिल जाती है। दोस्तों इस स्टॉक का नाम है जयप्रकाश एसोसिएट्स लिमिटेड। दोस्तों ये दोनों ही स्टॉक्स को आप अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो। बाकी आप भी इस स्टॉक्स पर अपनी निगाह बना के रखो तो दोस्तों ये आपको फ्यूचर में अच्छे रिटर्न बना के दे सकते हैं। दोस्तों आपका इस स्टॉक्स के बारे में क्या ख्याल है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और दोस्तों ऐसे यूजफुल कंटेंट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक करो। चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।